नमस्कार विजय बहादुर जी,
जी प्रणाम।
आपने SVANidhi योजना के सहयोग से क्या काम शुरू किया है?
जी, PM SVANidhi योजना से हमने रोजगार अपना दस हज़ार रुपये ले करके कारोबार में लगाए हैं। उसमें लैया चना मूंगफली मटर सब ला करके डौढ़ा रख लिया है। पहले हमको दौड़ दौड़ के जाना पड़ता था मार्केट, अब हम एक बार मुफ्त ला के रख लिए हैं, एक हफ्ता हमको दौड़ना नहीं पड़ता है।
तो ये बात बहुत खुशी की बात है कि आपका समय भी बच रहा है और आप धंधे में अच्छा ध्यान दे पा रहे हैं। और Lucknow में तो ये लैया चना वैसे भी बहुत फेमस है, तो बिकता भी खूब है।
जी जी।
आपके यहाँ भी भीड़ लगती होगी शाम को?
जी जी यहाँ जी, यहाँ मार्केट भी है और सब शाम को नाश्ता इसी से करते हैं सर।
हाँ हाँ, तो लैया चना के लिए कुछ लोगों तो बड़े आदी होंगे, डेली लैया चना खाते होंगे।
जी जी। लैया चना ही शाम के समय लैया चना ही भून करके देते हैं, चटनी प्याज अलग से।
ये नई पीढ़ी के बच्चे खाते हैं क्या?
जी जी, बहुत अच्छा लगता है उनको।
पक्का?
जी।
वरना नई पीढ़ी के बच्चों को तो थोड़ा बाहर का खाने का अब शौक हो गया है।
नहीं, ज़्यादातर चने नहीं खाते हैं जो नए उम्र के बच्चे हैं, तो उनको लैया चना मूंगफली मिला करके देते हैं तो बड़े चाव से खाते हैं वो।
हाँ हाँ, अच्छा अच्छा, ये बताइए कि आप जैसे अन्य गरीब परिवारों को भी इन योजना का लाभ मिला है कि बस आप जैसे कुछ इन्हें गिने लोगों को ही मिला है?
नहीं नहीं साहब, जितने हमारे चौक एरिया में, चौक हो गया, हुसैनाबाद हो गया, जितने हमारे नॉलेज में है, जब से पेपर में हमारा नाम आ रहा है तब से लोग कह रहे हैं भैया हमारी तरफ से भी बोल दिया, हमारे भी खाते में पैसे आ गए, हमने भी अपना कारोबार चालू कर लिया है, तो हमारी तरफ से धन्यवाद बोल दिएगा माननीय Narendra modi जी से।
हम्म, अच्छा अच्छा, चलिए, आपने उनकी खबर पहुंचाई तो मेरी तरफ से उनको शुभकामनाएं भी दे दीजिए। आप बोलिए, modi जी ने modi जी ने आपको बहुत शुभकामनाएं दी हैं और बहुत हर एक का धंधा फले फूले और परिवार में बच्चे पढ़े और सब आगे जाएं, ये मेरी तरफ से उनको जरूर कह देना।
तो यहाँ लगे हुए हैं। जी जी, और आपने बहुत सराहनीय काम किया है कोरोना के समय में, जो कि भारत में ऐसा संकट आया हुआ था, जो फुटपाथ पे हम लोग दुकान लगाते थे, तो जब कोरोना काल आया तो यहाँ तो 22 तारीख से लॉकडाउन होना था, यहाँ 20 तारीख से ही Lucknow में बंद हो गया था। तो ये हुआ कि चलो 23 तारीख से मार्केट खुल जाएगी तो हम लोग फिर दुकान लगा लेंगे, तो ऐसा हुआ फिर एक हफ्ते का लॉकडाउन बढ़ गया, तो लोगों के लिए संकट की घड़ी थी उस समय। तो आपने सबको राशन भी वितरण कराएँ और खाने का पैकेट भी नगर निगम द्वारा मिला, बहुत आराम रहा लोगों को।
अब काम जब शुरू हो गया है तो मुझे ऐसा तो पूछना तो नहीं चाहिए, कोई मैं इनकम टैक्स वाला नहीं हूं, ऐसे ही जानने के लिए पूछ रहा हूं कि कितने रुपए की आमदनी हो जाती है।
हमारा दो ढाई सौ रुपये इस समय कमा लेते हैं सर।
अच्छा, चलिए, एक अच्छी बात है। और विजय बहादुर जी, मुझे उम्मीद है कि आपकी और आपके परिवार की इस मदद से खूब उन्नति होगी। क्वालिटी पर जिस तरह से आप ध्यान देने की बात कर रहे हैं और थोक में सामान ला करके सप्ताह भर अनेक प्रकार से आपके व्यवसाय में आप प्रोफेशनल मैनेजमेंट भी ला रहे हैं। देखिए, हाथ में पैसा होता है तो गरीब आदमी भी, कम पढ़ा लिखा पढ़ा लिखा आदमी भी कैसे अपनी चीजों को बदलता है, ये आपने दिखाया है मुझे, और इसलिए मैं आपकी इस कौशल्य को तो बहुत बधाई देता हूं और आपकी कमाई बहुत बढ़े, आपकी ऐसी बड़ी दुकान भी लग जाए और आपका नाम रोशन हो जाए, आपकी एक ब्रांड बन जाए, तो मेरी तरफ से बहुत शुभकामनाएं भैया।
जी प्रणाम।